नमस्कार दोस्तों, Share market with देव में आपका स्वागत है। आज मैं तीन कंपनी का क्विकली टेक्निकल्स भी, भी देखता हूँ और फंडामेंटली। इसमें जो पहली कंपनी है ई स्ट्रिप प्लानर, ये आज देखेंगे तो लगभग 4.67 परसेंट के अराउंड डाउनफॉल हुआ। ऐसे तो आज पूरा Share market ही डाउन हुआ है, तो ऐसा कहना मुश्किल है कि किसी रीजन से गिरा। आज देखें तो एक ज़बरदस्त फॉल आया है इसमें भी। तो आ, देखें तो ये कंपनी आ, बहुत अच्छी कंपनी है और अभी अगर आप देखें तो अराउंड थर्टी सेवन रुपीज़ से ये सीधे फिफ्टी टू रुपीज़ के आसपास गया था, तो एक लंबा छलांग लगाया था। तो ये नॉर्मल करेक्शन है। अगर देखें तो एक दिन में ये लगभग पंद्रह बीस परसेंट भागा था और अभी इसको गिरने में चार दिन लगे हैं इस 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 फोर्टी फाइव के आसपास आने में। तो आ, ये कोई बड़ी बात नहीं है, ये एक नॉर्मल करेक्शन है, ये डाउनफॉल इसको आप नहीं कर सकते। बाकी फंडामेंटली बहुत अच्छी कंपनी है, इसको लॉन्ग टाइम के लिए आप होल्ड करके रखें। दूसरी जो सबसे इम्पॉर्टेंट है कि ये देखें कि ये एक लंबा एक दिन में ही देख रहे हैं कि कहाँ से कहाँ भागा था और उसको गिरने में उस पोजीशन पे आने के लिए चार दिन लगे हैं। तो ऐसा नहीं है कि ये नॉर्मल करेक्शंस इसको माना जाए। और अभी जो शॉर्ट टर्म के ट्रेडर्स हैं, हो सकता है उन्होंने प्रॉफिट तो बुक कर लिया होगा, बाकी जो लॉन्ग टाइम के हैं वो इसमें बने रहें और आने वाले दिनों में आपको एक अच्छा प्रॉफिट्स बना कर देगी ये कंपनी, इसको पेशेंसली होल्ड करें। अब जो अगली कंपनी है C D S L. C D S L fundamentally बहुत ही अच्छी कंपनी है। इसको नौ सौ साढ़े नौ सौ के आसपास हमने कई बार मेंटेन किया था। अभी एक कंसोलिडेटेड फेजेस में है, यहाँ पे करेक्शंस रिक्वायर्ड था, लेकिन अभी ये कंसोलिडेशन फ़ेज़ में चल रहा है। अगली कंपनी इंडियन एनर्जी एक्सचेंज, ये कंपनी देखें तो एक सौ बीस रुपया से सीधे आ, आपका 150 के आसपास ये गया था। आज ज़बरदस्त फॉल हुआ है, दस परसेंट का इसमें फॉल आया है। हालांकि ये सरकारी कंपनी है, थोड़ा इसमें सरकार का मैनिपुलेशंस होते रहता है, तो फंडामेंटली तो आप उतनी अच्छी नहीं कर सकते अब इस कंपनी को, लेकिन सेक्टर इसका अच्छा है। तो लेकिन क्या ये 120 तक जा पाएगा अभी कहना मुश्किल है, क्योंकि यहाँ पे एक अभी सपोर्ट जोन के आसपास है, एक सौ सैंतालीस जो है अभी काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन के आसपास खड़ा है। तो इसको आप क्लोजली वॉच करके रखें और लॉन्ग टाइम के लिए आप होल्ड कर सकते हैं। इस इन्फॉर्मेशन के लिए मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.